इडी ने या केंद्र सरकार ने यह नहीं बताया कि वे अर्विंद केज्रिवाल जी को किस हैसियत से बुला रहे हैं ना वो गवाह हैं ना वो अभियुक्त है इडी ने अब तक साथ नहीं किया कि टाइमिंग पर भी कि सवाल उखते हैं कि ठीक लोगसभा के चुनाव से पहले जब सारे दल और केंद्र सरकार खुद लोगसभा के चुनाव की तैयारी कर रही है उन चुनाव की कैम्पेइन से पहले मुक्यमंत्री अर्विंत के जीवाल जी को गिरफ़तार करने की साधिश केंद्र सरकार कर रही है ताकि मुक्यमंत्री लोगसभा चुनाव की कैम्पेइन में ना जा पाए उनको जेल में बंद कर दिया जाए हम सब यह बात जानते हैं कि पिछले देड़ साल से इंवेस्टिगेशन चल रही है देड़ साल हो गया है जब चार्ट शीट दायर हो चुकी है चार्ट शीट के बाद इस स्टेज पे अर्विंद केज़िवार जी को क्यों बुलाया जा रहा है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुमिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24